दोस्तों, आज मैं आपको इंडियन मार्केट का एक नया ईवी Arrow Wolf का एक नया रिव्यू देने वाला हूँ। और इस रिव्यू के लिए मैं स्पेशल थैंक्स देना चाहूँगा AVI automobiles Konnagar Hooghly showroom को। शोरूम का कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले बात करें ये जो स्कूटर है एरो कंपनी की तरफ से अभी मार्केट में ये मिल रहा है और इस शोरूम का phone number and contact details मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अगर आप कोई भी एरो का या किसी और कंपनी का इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदना चाहते हैं तो शोरूम के साथ कांटेक्ट करें। काफ़ी बढ़िया एंड काफ़ी ड्यूरेबल ये स्कूटर बनाया गया है। सबसे पहले बात करें स्कूटर के व्हील्स के बारे में तो ट्यूबलेस टायर इस स्कूटर के व्हील में आपको देखने को मिल जाता है। थोड़ा डायमंड कटिंग एलॉय इसमें देखने को मिल जाता है। डिस्क ब्रेक के साथ साथ काफ़ी सारे कलर वेरिएंट में ये स्कूटर आता है। और दोस्तों, इस स्कूटर में आपको साइड पैनल में उल्फ एरो का स्टिकर ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। और अभी जो कलर आप देख रहे हैं ये ग्रे कलर विथ ब्लैक, यानी कि ग्रे एंड ब्लैक का कंबाइन एक कलर इसमें देखने को मिल जाता है। मीटर कंसोल का बात करें तो काफ़ी फीचरिस्टिक एंड काफ़ी बढ़िया एक डिजिटल मीटर इसमें दिया गया है, जिसमें आपको speedometer, odometer, battery range and mode का गियर इसमें देखने को मिलता है। गियर मतलब कि एक दो तीन तीनों मोड इसमें मिलता है, वही मोड इसमें गियर नाम से जाना जाता है। ऑल एलईडी इंडिकेटर इसमें देखने को मिल जाता है, काफ़ी बढ़िया लुक्स दे देता है इस स्कूटर के जो इंडिकेटर है। और मीटर कंसोल के साथ साथ इस बाइक में जो इलेक्ट्रिकल्स है वो भी काफ़ी बढ़िया इसमें दे दिया गया है। अब थोड़ा स्विच के कंसोल के बात करें तो इसमें आपको रिवर्स एंड फॉरवर्ड का तो स्विच देखने को मिलेगा ही, इसके साथ साथ वन टू थ्री तीनों अलग अलग मोड देखने को मिल जाएगा। और एक इसमें स्विच दिया गया है जिसको आप सर्विस स्विच भी कह सकते हैं। अगर चलते चलते आपका स्कूटर कहीं ख़राब हो जाए तो आप अपने घर तक इस स्विच को दबाकर गाड़ी को ले जा सकते हैं। और हेडलैम्प का स्विच दिया गया है और इसमें आपको एक पार्किंग स्विच दिया गया है जिसको आप इंजन किल स्विच की तरह यूज़ कर सकते हैं। यानी कि आप जब पार्किंग में गाड़ी को रुकवाएंगे तो इस स्विच को दबाने से आपका अगर एक्सीलेटर में हाथ लगे तो गाड़ी आगे नहीं जाएगा। और बाकी जो टेल टेल लाइट से टर्न इंडिकेटर सब कुछ देखने को मिल जाता है। इसमें आपको चार्जिंग फैसिलिटी दिया गया है विथ एक ग्लव बॉक्स, जिसमें आपको फ़ोन वगैरह कुछ सामान रख सकते हैं। बाकी इस बाइक का अगर हम मैकेनिकल्स का बात कहूँ तो अलग-अलग कैपेसिटी का बैटरी इसमें आता है। उसके बारे में जानने के लिए, यानी कि कितना पावर कितना रेंज आपको मिलेगा वो जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करके नंबर पे कॉल कर सकते हैं, क्योंकि अलग-अलग बैटरी कैपेसिटी के में आपको अलग-अलग पावर देखने को मिल जाएगा। लगभग आप मान के चल सकते हैं कि 60 से 65 के जो किलोमीटर का इसमें रेंज आपको देखने को मिल जाएगा, depending on the riding style and the मोटर कैपेसिटर यानी कि बैटरी कैपेसिटर। बाकी वीडियो आपका कैसा लगा ज़रूर बताएं। इस बाइक का प्राइसिंग का बात करें तो लगभग 60 से 65,000 के आसपास इसको आप देखने को मिल जाएगा। और अगर आप दोस्तों किसी भी तरह का डीलरशिप लेना चाहते हैं रिगार्डिंग टू दिस बाइक तो आप स्क्रीन में दिए गए या डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और।